कई सारे ऐसे लोग हैं जिनको किन्हीं न किन्हीं कारणों से प्रेग्नेंसी में स्पेशली थर्ड ट्राइमेस्टर में जब आप होते हो तो नींद नहीं आती है। नींद नहीं आने के कारण आप अंडर रेस्ट हो जाते हो और फिर बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ती है। जैसे आपका प्रेगनेंसी पीरियड भी अनकंफर्टेबल हो जाता है, बेबी की ग्रोथ भी अफेक्ट होती है, वेट गेन वगैरह अफेक्ट होता है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो इसलिए नींद लेना प्रॉपर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है during pregnancy. Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूं निधि। आज के वीडियो में हम कुछ ऐसे टिप्स डिस्कस करेंगे जिसको अगर आप अच्छे से फॉलो करते हैं तो प्रेग्नेंसी में आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। Without further ado let's get started. Okay तो दोस्तों, जब आपको नींद नहीं आती है तो आपकी बॉडी में स्ट्रेस लेवल्स बढ़ते हैं, आपका जो मेटाबॉलिज्म है वो भी डिस्टर्ब होता है, जिसकी वजह से आपको एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन ये सारी प्रॉब्लम्स भी होने लगती है। तो मतलब एक प्रॉब्लम से मल्टीपल प्रॉब्लम्स जनरेट होने लगती है। इसलिए मेक श्योर कि आप प्रेगनेंसी में थ्रू आउट डे वन से लेकर के लास्ट डे तक आप प्रॉपर नींद ले रहे हो। लेकिन कई लोगों को नहीं आती है क्योंकि बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस हो रहे होते हैं, फिजिकल चेंजेस हो रहे होते हैं, पूरा रूटीन डिस्टर्ब हो जाता है। तो उस वजह से कई बार हमारी स्लीप साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है और हमें नींद नहीं आती है और वो हम, हम एक बॉटल नेक में फंस जाते हैं कि नींद नहीं भी आ रही है और नींद आनी भी चाहिए। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हो, आज के वीडियो में हम डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला टिप जो है वो है आपकी डाइट से रिलेटेड। बहुत ज़्यादा स्पाइसी या हैवी फूड आपको नहीं खाना चाहिए थ्रू आउट योर प्रेगनेंसी, दिन हो रात हो शाम हो कभी भी हो। बट स्पेशली जब आप आ, सोने का आपका टाइम हो उससे दो घंटे पहले आप अपना जो भी है खाना डिनर जो है वो कंप्लीट कर लें, जिससे कि आपकी बॉडी को डाइजेशन का टाइम मिल सके। और मेक श्योर कि आप रात में बहुत ज़्यादा हैवी खाना ना खा रहे हो, दलिया खिचड़ी इस टाइप का ही अगर आप खाना खा रहे हो तो उससे क्या होता है, खाना फटाफट डाइजेस्ट हो जाता है और आपको नींद जो है वो अच्छे से आ पाती है। दूसरी चीज़ कि आप चाहो तो उस टाइम पर अ, सोने से पहले थोड़ा दूध वगैरह पी सकते हो, गर्म दूध करके गुनगुना गर्म दूध जो है वो पी सकते हो, उसमें थोड़ा सा गुड़ मिला सकते हो। केसर वाला दूध भी आप अपने थर्ड ट्राइमेस्टर में आराम से पी सकते हो। ओवरडू नहीं करना है, थोड़ा सा दो तीन स्ट्रैंड्स ऑफ केसर को दूध में उबाल लिया और उस दूध को आप वार्म एक कप जो है वो आपने पी लिया, इतना भी वो भी आपका जो स्लीप है उस उसमें हेल्प करता है, आपकी स्लीप इंड्यूस करता है आपको, तो नींद अच्छी आती है। उसके अलावा आप मेक श्योर कि थोड़ा बहुत ऐसा नहीं है कि आप एक्टिविटी कर ही नहीं रहे हो, उससे भी जब बॉडी थकेगी नहीं तो नींद नहीं आएगी। तो आप अगर हो सके तो शाम को डिनर के बाद थोड़ा वॉक कर लीजिए, उसके बाद सोने जाइए, तो उससे आपकी नींद अच्छी आ जाएगी आपको। और उसके अलावा क्या होता है ना, बॉडी में थोड़ा पेन या थकान ज़्यादा रहती है, इसकी वजह से भी नींद नहीं आती है, तो आप अपनी बॉडी पे मसाज करवा लो, बहुत अच्छा है। नहीं कर सकते तो पैर का जो तलवा हिस्सा है, आपका जो फुट है, वहाँ पर अगर आप हल्का-हल्का ऑयल से, वार्म ऑयल से मसाज कर लेते हैं तो उससे आपको अच्छी नींद आती है। अगर कोई करके दे दे तो, तो एकदम आप नींद में चले जाओगे, कोई नहीं कर पाता है तो आप खुद भी कर सकते हो। हेड मसाज ले सकते हो, उससे भी नींद बहुत अच्छी आती है। अगर वेदर अप्रोप्रिएट है तो आप थोड़ा सा गुनगुने पानी से बाथ ले लेते हैं, शावर ले लेते हैं, उससे भी आपको अच्छी नींद आती है। तो ये है। उसके अलावा मेक श्योर कि आप टीवी, मोबाइल, ये जो स्क्रीन है या किसी भी तरीके के मेस जो है ना वो दिमाग में ना रहे। सोने के आधे घंटे पहले आप रिलैक्स हो, सारे तामझाम जो दुनिया के उनसे दूर हो चुके हो, फ्री हो चुके हो, उसके बाद अपने बेड पे आप जा रहे हो।
अ अ, अगर आप चाहो तो कुछ बुक्स वगैरह पढ़ सकते हो या फिर जैसे आपके पास स्पीकर वगैरह कुछ है तो आप एक चैंटिंग जो है वो लगा सकते हो जिससे कि अ, एकदम स्लो वॉल्यूम में, जिससे कि आपका जो माहौल है ना वो थोड़ा-सा स्लीपी स्लीपी, कोज़ी कोज़ी सा हो जाए। और वेदर के हिसाब से आप अपने रूम का जो सेटअप है वो भी थोड़ा-सा कोज़ी एनवायरनमेंट रखेंगे जिससे कि आपकी आपको नींद अच्छे से आ पाए। कंफर्टेबल बेड होना चाहिए, पिलो होना चाहिए, अ, उम, जो कंबल वगैरह है वो आपके पास होनी चाहिए, उस तरीके से आप रहें। आपका जो क्लोथिंग है वो भी बहुत मैटर करता है। लूज फिटिंग के प्रॉपर नाइट सूट्स जो होते हैं वो आप पहन करके सोएँगे तो उससे आपकी नींद जो है वो आएगी और थोड़ा लंबा टाइम तक आप आराम से सो पाएँगे। और सोते टाइम आप अपने लेफ्ट करवट पे सो रहे हो, इस चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। लेफ्ट करवट में सोने से आपके सारे, सारे ऑर्गन्स फ्री रहते हैं, ब्लड फ्लो अच्छे से बनता है, तो उससे बच्चे की ग्रोथ भी अच्छे से हो रही होती है और आपको नींद भी अच्छे से आ रही होती है, आपकी नींद डिस्टर्ब नहीं होती है। तो मेक श्योर कि आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लेफ्ट करवट पे सो रहे हो और लेफ्ट पे नहीं सोना चाहते हो, कभी-कभी बीच में ब्रेक लेना चाहते हो तो आप राइट करवट पे सो सकते हो। फ्लैट आपको पेट के बल या पीठ के बल नहीं सोना चाहिए। और आप चाहे तो प्रेगनेंसी पिलो वगैरह यूज़ कर सकते हो, नहीं तो रेगुलर पिलो जो है वो भी एडजस्ट करके आप अपना सोने का जो पॉस्चर है वो सही कर सकते हो, जिससे कि आपको कंफर्टेबल नींद आए। पैरों को टिल्ट कर सकते हो, इनकेस अगर आपके पैरों में दर्द है, वेजाइनल प्रेशर, इस टाइप की प्रॉब्लम्स की वजह से नींद नहीं आ रही है, तो आप पैरों के नीचे दो, अ, दो, अ, जो पिलोज होते हैं वो स्टैक करके रख लेते हैं, जिससे कि आपको नींद अच्छी आती है। तो ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। उसके अलावा अ, कुछ लोगों को यूरिन फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होती है, बार-बार अ, रात में नींद टूटती है कि उनको वॉशरूम जाना है इस वजह से, तो आप सोने से 1 घंटा पहले एटलीस्ट पानी ना पिएं, बिना पानी पिए सोएं, तो इससे क्या आपकी नींद जो है वो लंबी खिंचेगी, टूटेगी। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, यूरिन फ्रिक्वेंसी आपकी ज़्यादा है, तो आपके बीच-बीच में नींद ब्रेक होगी बट कम होगी, ज़्यादा लंबी नैप आप एक बार में ले सकेंगे अगर आप सोने से जस्ट पहले पानी नहीं पीते हैं तो। And last but not the least, बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि आप कैफीन का प्रयोग ज़्यादा ना करें, दिन भर में भी ज़्यादा ना करें और सोने के 4 घंटे पहले तक आप चाय कॉफ़ी बिल्कुल भी ना पिएं या कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें कैफीन होती है, लाइक कोल्ड ड्रिंक्स हैं, अ, जो पैक्ड जूसेस वगैरह आते हैं, ये सब चीज़ें भी आपको नहीं लेनी चाहिए। कोई भी शुगरी फूड वगैरह भी आप लास्ट में मिठाई विठाई खा करके आप ना सोएं, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। कैफीन को ज़्यादा नहीं लेना है दिन भर में भी, लेकिन सोने से पहले आप ना लें, इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। तो आपकी नींद जो है, ये सारी चीज़ें अगर आप करते हो तो आपको अच्छे से नींद आएगी, आपकी जो नींद की क्वालिटी है वो भी बढ़ जाएगी। आई होप ये टिप्स आपको हेल्प करेंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करना, आपके पास कोई टिप हो तो कमेंट सेक्शन में बताना, और किस टॉपिक पर आप वीडियो देखना चाहते हो वो भी मुझे सजेस्ट करना, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। Instagram पर भी हमें फॉलो कर लीजिए। मैं मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।